अलो गाइज, बिफोर स्टार्टिंग इस न्यू वीडियो, मैं कुछ नया ट्राइ कर रहा हूँ, उन्बॉक्सिंग वीडियो ट्राइ कर रहा हूँ तो मेरे पास जादा resources नहीं है, मतलब ऐसे camera वेमरा अच्छा, तो मैंने अपने facecam से record कर रहा है, तो पहली unboxing वीडियो है, तो जादा जजमत करना, बाकी मैंने ट्राइ कर रहा है, अच्छे से सारे opinion वगरे दे सकूं, review दे सकूं product का, तो जैसे कि तुम्हें hint लग रहा होगा, क इस चीज का unboxing video है यह, तो वही कुछ नया ट्राइ कर रहा है, अगर पसंद आए तो तरूर लाइक करना, नहीं भी पसंद आए तो अपनी advice share करना comments में, I'll try to work on that, so thank you और बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, let's go So guys, welcome to a brand new video, यह तुम कह सकते हो, मेरे चैनल पर पहली product review या boxing type video क्या दो, क्योंकि वैसे तो मैं content creator हूँ, gaming का content डालता रहता हूँ, अपने सैटप में बहुत प्यारा edition करने जा रहा हूँ, हमने माइक, Piffine का A6D, जो आता है, सब कुछ तारी accessories के साथ, जैसे इसमें boom, arm, pop, filter, 7th, and a RGB gaming mic है, तो आप चलो, शुरू करते हैं इसकी unboxing बिना किसी बेरी, तो यह है हमारा product, यह अभी ऐसा आया है, मैंने दो दिन पहले order कर रहा था, यह आज आदी गया, ताफिफ पास दिलिव की थी, एक दिन का deliver time था, पट वही मने रात को order कर रहा था, तो कल का पूरा एक दिन लगा कि नोने आप फेज दिया, तो यह हमारा product, तो आओ इसे खो इसके अंदर से लिख रहा है, define employee game A60, यह हमारा product है, define employee game A60, जैसा कि आप देख सकते हो, जैसे कि आप देख सकते हो, इसमें automatic gradient RGB है, और खुदी नहीं पढ़ पा रहा है, मेरा रहना के हमारा, मैं खुदी नहीं पढ़ पा रहा हूँ, मैं आपको पढ़कर आता हूँ, इसमे stand है, volume knob है, plug and play है, USB type connectivity है, automatic gradient RGB है, और full and clear audio है, और इसके अंदर है, shock mount, pop filter, boom arm stand, 8.3 feet, लगबद धाई meter की, इसमें USB cable है, और desk clamp है, चलो आँ इस डिबे को खोलते है, तो, content बताता हूँ, हमें box में क्या-क्या मिलता है, सबसे पहले इसका user manual है, जैसा कि आप सब देख सकते हैं, user manual, user manual तो, user manual तो हम वैसे पढ़ते नहीं है, mount दरने कही तरीका बता रखोगा, mount तो हम वैसे चटलिंग लिए, फिर उसके बाद है, इसमें एक phone cover, phone cover हमने हटाया, फिर इसमें आपको मिलता है, obviously, यह हमारा प्यारा सा चोटी सा mic, Define Amplitude A6T, बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो, अच्छी बिल्ड क्वालिटी है, प्लास्टिक का यह पूरा base है, इसका नीचे, सब प्लास्टिक का है, metal का यहां पे, वो, desk mount में लगाने के लिए, यहां metal की connectivity, माइक की क्वालिटी की बात करूँ तो, ऊपर, tap and play button है यह वाला, और बाकी माइक की body भी प्लास्टिक की बनी हुए है, काफी steady लग रहा है, बड़ी आए, यह तो हमारा माइक है, फिर इसके साथ आता है, इसके अंदर, यह desk lamp, को भी हम लगाएंगे, setup करते हैं, फिर इसी के साथ हमको यहां पर मिलती है, यह धाई मीटर की USB cable, इसमें, अच्छा, यह mic में C type connection से लगता है, और PC या laptop में लगाने के लिए, उपर USB port है, और नीचे है, यह C type, let's go, फिर उपर हमें एक और चीज़ देखने को मिलती है, जो की है, इसका pop filter, pop filter कहलो, या shock absorber कहलो, आते हैं, अभी हम इसको लगाएंगे, इसके साथ, तो यह सब इस खांचे में आई थे, और अच्छे साइड में, अगर और अंदर चलें, तो हमको मिलता है, एक और फोम की covering, जिसके अंदर है हमारा boom arm stand, यह हमारा boom arm stand है, boom arm stand की quality की बात करूँ तो metal का है, काफी strong है, यह वदन की बात करूँ तो यह लगबग 500-600 gram का होगा, quality तो अच्छी है, यहां पे, नीचे इसमें, यहां माइक लगेगा, यह निकाल के, इसको open करूँ तो, यह देखो, L-Shave मिलता है, काफी लंबा boom arm है यार, तो मैं अपने mic, table पर लगाऊंगा, सीदे मुझे आगे mic आएगा, let's go, और अगर इस phone coat हैं तो, तो हमारे box में यही सारे content आते हैं, यह डिबबा हो चुका है, इसका खाली, तब प्यारी packing है, यह प्यारी पैकिंग है, त इसको सेट अप करते हैं, और इसकी sound quality चेक करते हैं, तो guys, finally हमारा mic सेट अप हो चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने इसको पूरा सेट कर लिया है, सारा boom arm बगरे, इसका shock absorber, सब लगाके, desk claim बगरे, लगाके सेट अप कर दिया है, तो यह mic हमारे चालू हो चुका ह जैसी हमने इसको plug and play करा, इसकी C type cable, C type port, cable यहां से connect करी, और USB cable अपने laptop में लगाई, वैसे ही है, इसकी RGB light चालू हो गई, इसको control करने हैं, कोई option है नहीं, यह gradient RGB light है, मतलब यह eventually change हो दी रहती है, फिर तीछे वो light change हो दी है ना मेरी background में, वैसे ही इसकी change होती है, intervals पे, तो अभी जब आवाज सुन रहे हैं, वो इस माइक से आ रही है, जो filters के साथ है, अब मुझे दो मिट दो आप, मैं, यह मैंने filters off कर दिये, तो यह अब इसकी बिना filters के आवाज है, जो इसकी raw quality है माइक की, तो यह तो आप लोगी जच करोगे, कैसे लगी इसकी, आपको sound quality, वैस पर नीचे लगा हुआ, एक स्टॉप पूलिंग पैड बट, ठीक है वो, laptop को भी चल रहा है, वो भी चल रहे है, तो उनकी आवाज थोड़ी capture कर रहा है, और background में मेरे चल रहा है, पंखा, अब क्योंकि मैं बैंगलोर में रहता हूँ, और job कर रहा हूँ, तो AC लगाने करता पैसे है नहीं, इसी चल रहा है, पर पंखा चल रहा है, फुल स्पीड पे, तो अभी मैं दो मिनट के लिए शांत हो कि आपको दिखाऊंगा कि इसकी sound quality कैसी है, यह कितनी background noise capture करता है, तो जैसा कि आपने सुना ही है, basically, fan की आवाज तो capture नहीं कर रहा है, जो fan उपर लगा इसमें थोड़ी बहुत आ रही है, अब और जो पहले आपने आवास तो नहीं थी, जो इंट्रो में आवास थी, इस वीडियो के, वो थी मेरे, जो मेरे headphone है, Cosmic Byte के, उनकी आवास थी, Cosmic Byte के नहीं है, चाहिद रेडगेर के headphone है, मेरे रेडगेर के Cosmos 7.1, उनके माइक से, म बहुत अच्छी है, अगर फिल्टर्स लगा दो तो ज्यादा difference पड़ता नहीं, बट अगर आप एक streamer हो, और आपको अपने setup में aesthetic look चाहिए, तो यह माइक बहुत ज़्यादा budget friendly लहता है, और इसकी quality बहुत अच्छी रहती है, अब देखो, जैसे कि मैं इसमें filters on करूँग तो यह मैंने filters on करें OBS में, तो अब अगर मैं देखो शांत होता हूँ, तो इसमें बिल्कुल भी background noise नहीं आएगी पर जैसा कि आपने देखा कि filter लगाने के बाद बिल्कुल background noise नहीं capture कर रहा है, इसमें मैं नीचे एक volume control बटन है, आप जैसे मैं उसको decrease करता रहूँगा, तो अवाज कम होती जएगी, कम होती जएगी इसको increase करूँगा, नीचे से तो ये increase होती है बद और ये pull पर है, अब इसको आप अपने setting में जाके मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर मैं केम को सोटा छोटा करूँ, पहले तो मैं आपको दिखाता हूँ, जो मैंने filter लगा रखे थे, अगर आप यहाँ पर mic और aux वाले option में जाते हो, OBS के through अगर stream करते हो, या stream last में भी ये same option होता है, तो अगर यहाँ पर click करके filters पर जाओके तो आप noise suppression और noise gate लगा सकते हो, noise suppression में RN noise यूज कर सकते हो, जो कि आपका GPU यूज करके ये बहुत बहुत बैटरिन quality देता, background noise बिल्कुल cancel हो जाती है, और noise gate में आप ये same settings copy कर सकते हो, मेरी वाली जिससे की बिल्कुल background noise reduce हो जाएगी, जितनी भी noise में background में disturbance रहेंगी, सब भट जाती है, और अगर मैं आपको दिखाऊं तो settings में जाके, आपको जो default इसका, वो मिलेगा, settings set होई, वो मिलेगी, आपको 1 channel 16 bit, 48,000 Hz पे, DVD quality पे set होके मिलेगा, 92 kHz पे, studio quality पे, जिससे की quality और enhance होती है, अब जब mic offer करी रहे है, इतने कम price में, ख्री रावन के अंडर ये mic आता है, तो क्यो ना पूरा भी फाइदा उठाया जाए, और मैंने यहां से थोड़ी volume reduce कर रखी, क्योंकि मैंने जाता कि बहुत जादा तेज अवाज आई मेरी streams म तो ये बस कुछ settings करनी है आपको, बाकी आप लोग मुझे बताएं कि आपको कैसा लगा, ये mic का sound quality और build quality तो मैंने आपको इसकी बताई थी, काफी solid build quality है, budget differently mic है, इसका link का discussion में दे दूँगा, अगर आपको खरी ना तो वासे ले सकते हो, अभी great indian festival चल रहा है तो थोड़ कुछ difference आएगा निए, price में 37 के अंडर ये mic आपको हमेशा मिल जाएगा, define a60 amplitude gaming microphone, ये मेरे ऐसे छोटे creators के लिए, streamers के लिए, और अगर आपको podcast लगे भी करना है, उसमें भी use कर सकते हो, बट podcast के लिए RGB भी ज्यादा यूज़ करते में लोग कि, RGB का आपको पता ही है, games में अगर आपको बीडियो पसंद आया हो, तो चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, और आपको अपने दोस्तों में, ये भी मेरी पहनी unboxing वीडियो, थैंक्यू बीडियो बीडियो झाल